बेंटेन के यूनिवर्स में आप सभी ने ये नूटिस किया होगा कि जब कैविन 11 अपने आउकात से ज़्यादा पावर्स को एब्जॉब कर लेता है तब वो एक खुले सान की तरह बे काबू हो जाता है परियार बेंटेन के यूनिवर्स में कुछ ऐसे कैरेक्टर्स भी एक्जिस्ट करते हैं जो कि अल्टिमेट पावर्स को एब्जॉब करने के बाद वें उनका खुद से काबू नहीं जाता और तुम्हारे जानकारी के लिए बता दूँ कि वो कैरेक्टर्स भी ऑस्मोशियन है जिसमें से पहला केरेक्टर तो हमारा हो गया माइकल मॉर्निंग स्टार्र ये बंदा पावर्स के मामले में इतना जादा भूखा है कि अपने अल्टिमेट फार्म में जाने के बाद माइकल इतना हरामी था कि वो अपने पूरे होसो हवास में था और यार सच कहता हूँ कि कैस्टर जैसी बला को छोड़ के इसने बहुत बड़ा चूतियापा किया और यार इसके अलबा दूसरा केरेक्टर अल्टिमेट एग्रिगॉर है जिसने ये खुद कबूला है कि आस्मो से इन चाही जितने पावर को एब्जॉब कर ले उनका काबू खुद से नहीं जाता जब तक वो कोई कमजोर नसल ना हो वैसे ये एपसोड बहुत ही जादा कमाल का था और अगर आपको देखना है तो मैंने एक्स्पेंड कर रखा है लिंक मेंशेंड इन दा कमेंड